राजसभा टीवी का ये बेहत खास प्रोग्राम है गुफ्तबू और गुफ्तबू में आज हैं हमारे साथ वेटरन, मेकप आर्टिस्ट पंडरी जुकर पंडरी जुकर पंडरी दादा के नाम से मशूर नारायन एज जुकर एक लेजेंडरी मेकप आर्टिस्ट है फिल्म दुनिया की तीन पीडियों का मेकप कर चुके पंडरी दादा आज 44 साल की उम्र में भी मेकप के काम से उतना ही प्यार करते हैं जितना उन्होंने पहली बार वी शानतराम का मेकप करते हुए महसूस किया था इसके मेरा मेकप करे रहे हैं, महान मेकप आर्डिस्ट पंडडरी जुकर दूखर काम की सिफारिश महशूर अधाकारा नर्किस ने की थी उस जमाने के उस्ताद मेकप आर्डिस्ट बाबा वर्धन से मेकप के गुर सीखने वाले पंड्री जुकर ने आगे चल कर मौसको से मेकप आर्ट में डिप्लोमा भी हासिल किया जनक जनक पायल बाजे, चित्र लेखा, ताज महल, नूर जहा, नील कमल, नागिन, मोहरा दिल वाले दुलहनिया ले जाएंगे जैसी फिल्मों में मेकप से चरित्रों को एक नया रंग देने वाले पंड्री जुकर के हाथों ने बहुत से ऐसे कलाकारों को समारा है जो भारतिय सिनेमा में मील के पत्तर कहे जाते हैं ये दिल की बात अपने दिल में दबा के रखना सहरा सजा के रखना चहरा चुपा के रखना जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा रोके जमाना चाहे रोके खुदाई तुमको आना पड़ेगा जो आदा किया वो निभाना पड़ेगा पंडरी जुकर के सधे हुए हातों के मुरीद लोगों में मीना कुमारी, दिलीप कुमार, नवाब पटाओदी, शर्मिला टैगोर, सुनील दत, अमिताब बच्चन, जया भादुडी और धर्मेंद्र समेत अनेक अदाकार शुमार होते हैं पंडरी जुकर को उनके मेक अप कौशल के लिए अनेक पुरसकारों से नवाजा जा चुका है पंडरी दादा, ये जो मेक अप है, मेक अप की दुनिया में आप कैसे आए? ये एक हाथसा था वैसे दिखा जाए, क्योंकि मेरे, मुझे ये लाइन पसंद नहीं थी, जैकि मेरे पादर को भी दोगोने का, ये लाइन बहुत बूरी है करके, लेकि पादर ने का, कि अभी उसने चालू किया है, तो जो होता है, वो कि जैते, मैंने 1948 में मैंने इसमें प मुझे इतना याद है कि मैंने तीन फेफुरवरी 1948 में मैंने काम शुरू किया, तीन फरवरी 1948, और पहला मेक अप आपने किसका करें, कि शांतारम जी का मैंने मेक अप किया पहले, और वहां से मुझे जॉब मिला, और जॉब भी मिला तो सैलरी हो गई सत्तर रुपे मैंना, यहने सत्तर रुपे भी उस तहीं का जमाने में बहुत अच्छे लगते तोर से थी, और अपने अपने गुरू का क्या नाम बताया, मेरे गुरू जो थे बाबा वर्दम, उन्होंने मेरे इस लाइन में लाया कि तो उनको असिस्टन की जुरूरत थी, तो मुझे लेके आए उसके बाद बाखी काफी गुरूज हो गए वैसे एक जीमी वाइनिंग भी जित है, जैसे ने जनक जनक पराजबजे में मेकप किया, उनके साथ भी मैंने काम किया, उसके बाद दादा परांस पे जो माने हुए मेकप आटिस थे, जो प्रभात से निकले हुए थे, और उनक यह साथ भी मैंने बहुत यह किया, बाबा वर्धम से आपकी कैसे मुलाकात हुए? बाबा वर्धम मेरे पड़ोस में रहते थे, उनका बेटा जो था, वो मेरा क्लास प्रेंट था, वैसे, स्कूल में था, तो उनके वज़े से यह मुलाकात हो गए, और मेरे पड़ोस में र का बेटा, आपका स्कूल का दोस्त था, स्कूल में आप पढ़ क्या रहते हैं? मैं, मैं एक्चुली पढ़ा, बहुत कम पढ़ा हूँ मैं वैसे, लेकिन मेरा स्टैंडर फोर्ट तक मैंने किया एजिकिशन, लेकिन उसके बाद ओ भी मेक अप अडियूस बन गया था, जो ब और आपके समय के, और दूसरे कौन से मेक अप आर्टिस्ट हैं जो अभी काम कर रहे हैं या जीवित हैं? मुझे नहीं लगता कोई हैकर के अभी उस तेम से, क्यों मैंने जो थे राम टिपनीस वगरा थे, सब अपने बिदा हो गए पुरे थे तो कहा जाए के बाबा वर्धम की वज़ा से ही आप मेक अप के काम में आए? शुरू हुए मैं तो कौन सी ऐसी चीज थी जो मेक अप के काम में आपको अकरशित कर रही थी? नहीं नहीं मैंने देखे एक ऐसा टाइम था मेरा कि उसमें मुझे किसी जगे पर काम पर लगना ही था तो मैंने एक काम शुरू किया और उसके बाद मुझे चांसिस बहुत मिले और मेरा नाम आगे मशूर होने लगा तो मैंने राज कमल छोड़के एक रशन पिक्चर बन रही थी जिसमें मुझे नर्गिज जी ने प्रुस्तान दिया था कि इस लड़के को आप रखेंगे तो ज्यादा अच्छा होगा तो इसलिए मेरे ट्रायस लिए गए वो भी कारणार रेक स्टूडियो ता हुदर और उसके बाद मैंने राज कमल छोड़ दिया राज कमल में कितने साल करने के बाद शे साल किये मैंने राज कमल में और तंखा वहां फिर बढ़ती चली गई होगी सतर रुपे से जो शुरुआत की गिल्टी उसमें सतर के सो हुए थे जनक जनक पाल वही जे में और उसके बाद जो मुझी मेरी बढ़ती मिली ओ रशन पिक्चर बन रही थी उसमें पास्ट रुपे सेलरी होगी तो परदेशी जिसमें नर्गीश थी बल्राज चानी थे और वहां पिर मुझे डिप्लोमा भी मिल गया था तो शुरु शुरु में जब वो मेकप का काम आप जब बाबा वर्धम को असिस्ट कर रहे थे तो करना क्या होता था उसमें मेकप में तो बहुत चीज़े ऐसे होती है कि जो बुढ़े को जवान करता है जवान को बुढ़ इस वेरी डिफिकल्स मेकप वैसे लगा है कि आपने थोड़ी सी गल्ती की का आपका नुप्स फॉरन दिकलते थे तो उसके बाद जो कलर शुरू हुआ तो सब एजी होने लगा वैसे है तो लेकिन फिर भी ब्लैक और वाइट के भी जमाने में क्या-क्या सावधानिया बरतनी होती थी या क्या बाबा वर्धन ने आपको ट्रिक सिखाए जिसकी वज़े से आप फिर मेकप के काम में कुशल होते चले गए हैं वैसे तो है एक्चली देखा जाए तो जिको जो मेकप आडिस होते हैं उसको पेंटिंग अभी थोड़ा ना चाहिए और वो मुझे था पहले से तो कि मैं सकेचिस वगारा करता था और पेंटिंग करता था बच में काफी तैम फोटोरपी भी करता था तो उसमें मुझे बहुत एजी हो गया सिकना भी एजी गया और सब चीज़े एजी गये हैं जैसे जब मेकप शुरू करते हैं आप किसी का तो सबसे पहले क्या करते हैं मेकप शुरू करते हैं तो पहले पहले हम लोग उसका फेस वाच करते हैं समझो उसको कोई क्यारेक्टर देना हो तो उसका फोटोराफ लेके उसका स्केज करके उसके ओपर मेकप के स्केज करके हम लोग बनाते हैं तो उस हिसाब से हम लोग को चलना पड़ता है वैसे और ये लड़की को हम लोग कितना खुश्रूरत बना सकते हैं वो पहले करना पड़ते हैं, सोचना पड़ते हैं, उस हिसाब से आगे जाना पड़ते हैं, कि कहां कोई portion बड़ा हो, उसको black and white में हम लोग maroon color यूज़ करके दबाते थे हैं, अभी तो maroon color हम color में यूज़ करें तो foreign हो दिखता है, लेकिन कभी भी अभी उस black and white के जमाने में yellow का और औरेंज बेस का ज़्यादा चलते थे, उस हिसाब से हम लोग face का divide करते थे, और उसको follow करके हम लोग करते थे, आप देखेंगे, अभी मादुरी जिस्ते ही मेरे पास आ मादुरी जिक्षित, पहले बाद मैंने make-up किया, सब कुछ किया, उसके बाद तो खुबसूरती कि मादुरी को खुबसूरत बनाने में हम लोग का कहाता है, वैसे मादुरी वैसे खुबसूरत नहीं थी, लेकिन जब उसको हमने make-up किया, तो उसके बाद उनके secretary थे, उन्ह किया, सब कुछ किया, उसके बाद पिक्चर मिली, जब मादुरी फर्स ताइम आई थी, वो पिक्चर थी कर्मा, कर्मा में सुबज गए ने उसको, एक गाने के लिए बुदाया था, और मुझे कहा की गाना हो, शुटिंग चल देती कैश्मिर में, तो कैश्मिर में मैंने उ बहुत काम चलता था इस ताहिं तो हर इंक का मेंक उमारी आई यह, सब इक ओप डेली चलते थे, यह मीना किसे शिचा देनी दी मैं लडाकी में थोड़ा शाम आफ है, तो उसको आप विष्ट कर रहे है। तो सुपध भोलते हैं नहीं तो गाना पिक्चराइब पिक्चराइब करने के बाद उन्होंने और इस में फिकने लिया। मेक-अप आर्टिस को लगता है कि वो इस आर्टिस में कुछ चाम है तो वो करते हैं तो मतलब कितनी तरह के एक फिल्म में कितनी तरह के लोगों का मेक-अप करना होगा आपको? पूरे केरेक्टर जितने होते हूं, उनका सब का मेकप करना पड़ा है। उसे सथे लिवैंने साथ आशिस्टन होता हु, जो सम्मालने वाला होता है। और जब समझा कोई एक्स्ट्रा चारेक्टर निखले तो अपना असिस्टन करता है। मतलब जो कुछ हलका फलका make-up होगा वो असिस्टेंट करेगा और अगर किसी में से कुछ character निकालना है character निकालना है या continuity रखनी है तो उसको वही किसकरना पड़ता है तो मैंने 252 दिन make-up किया तो 252 दिन की continuity मुझे वही mental करनी पड़ती थी कि जो मैं आज किया हों हमेशा कूह सब्सक्राइब है तो लिकन इसमें तो बहुत मुख्किल काम है कि अगर आज जो किया मुख्ल भूल भी सकते है कि क्या किया duck नहीं, भूल नहीं सकते हैं, इसलिए कि एक दपे दिमाग में बैठ गया तो मैं आप भी आपको बताओ किसा मैंने जनक जनक पाद बाज़े में क्या मेकप किया है, ओभी मैं बता सकता हूँ, इतनी मेमरी मेरी स्ट्रॉंग है तो मेकप में क्या-क्या एरिया कवर होगा, मतलग आपका चेहरा होगा इसके अलावा? इसका बाडी भी कलबने परते है किसीं को ऊल्ड बनाना तो उसको रिंकस वगरा देने परते हैं पेस पे और कि इसको पुपिंश कैसे गायब करें रहे बहुत होने चाहिए और कि पुपिंश देना हो और भी मालूमत होना चाहिए और तब black and white के जमाने में क्या-क्या material आप लोग यूज करते थे आज तो बहुत advance हो गया और बहुत advance material विदेश से भी आने लगा make-up का लेकिन तब जब आप लेकिन पहले हम लोको ने जब किये हैं तो हमको black and white दवाब में आइबरो करने के लिए काजल भी लगा लगा हुए थे इसलिए कि बहुत सी चीजे मिलती नहीं थी अभी तो full facilities मिलने लगें कि जब हमने जनक जनक शुरू किया तो हमको पूरा experience होने लगा कि हमको जो चाहिए यह चीज available होती थे लेकिन पहले जमाने में हुए नहीं था कि हम लोगों ने अभी किसी कुछ statue पूजीस करना हो तो मैं statue के लिए घर में बैठके जेली में gold powder लाओ या bronze powder लाओ या copper powder लाओ वो अपने जेली में mix करके बना के डबे भरके रखता तो उससे अपने complete body cover करता था तो यह और इतना खुबसूरत रिजर्ड आता था कि लोगों को देखने के बाद लगता था कि यह statue करके तो इस तरह से और क्या फिल्में हैं और क्या बाते हैं उसके बारे में बात करेंगे पंडरी दादा लेकिन अभी एक break ले ले अभी वक्त है एक चोटे से break का break के बाद हाजिर होते हैं और बातें जारी रखते हैं पंडरी जुकर के इतना मजाया कि एक तो मैं जैसे रगिस्तान में लोग होते हैं उसको वाच करने के लिए मैं रगिस्तान जा कि आया है उसमें देखा कि लोग कैसे रहते हैं क्या स्टैल से रहते हैं कैसे कलर सोते होनके उस हिसाब से हर क्यारेक्टर कु मैंने उसी धंग से मैंने मेंने मेंक और घ AGAत एक बार फिर से प्रोग्राम है गुफ तगoo और गुफ तगउ में पंड़ी जुकर है हमारे साथ पंड़ी धादा जो की बड़े ही जानवानी मेकप आर्टिस्ट हैं पंडी दादा किन किन फिल्मों में अगर बहुत सारी फिल्में तो मतलब अब कैसे उनकी कोई लिस्ट तो आप बताने पाएंगे लिस्ट बताने में अभी देखिये मैंने ताजमाल की नुरजान की सब या ने बड़े-बड़े बाइफेरिकल पिक्चर भी किये उसके बाद मैंने यह शोपरा के साथ 42 यह काम किया यहने बैनने में भी हम लोग का हाग था वैसे बीच में काफी पिक्चर ऐसे होगी कि बहु बेगाम हां या निल कमल यह सब पिक्चर में बहुत यहने एक चाम रहा एक आर्टिस को खुबसूरत बनाने में लोग बोलते थे कि मेकड़त करना हो तो पंडरि नहांदा से करो और फिर कैरेक्टर का लाइंस में आजाओ करके हैं तो यह शुरू हुआ था और जब भी मैं काम करता हूँ, कभी भी काम करता हूँ तो सोच के काम करता है इसलिए कि अपने को आगे क्या करना है वो मालूमत होना चाहिए उसी साथ में काम करता हूँ तो अगर देखें कि सबसे पुराना नाम तो आपने लिया वी शानतराम का कि जिनका चेहरा आपके हाथों में उसके उपर आपने ब्रश चलाया या जो भी आपने उसको सजाया या उसको एक फीचर दिया, एक करेक्टर दिया, ऐसे कुछ और चेहरों के नाम लीजिए. दिलिप साप भी काफी साल मेरे साथ में थे, याने पूरे जनरेशन भी देखें ये ज़र आप नवाबा पतोड़ी, ईजर क्रिकेटर एक्चुली देखा जाएं, तो उसका भी मेक अप मैंने किया था, शर्मिला टॉगर का किया था, स्वेपली का किया था, उनकी बेती का भी किया, तो जनरेशन के पूरा जनरेशन को मैंने हैंडल किया, जैसे नर्गिस्ती, सुनिल रत्ताथ, या संजयदत, सब पूरे एहते, धर्मिंदर है, धर्मिंदर, बॉबी डवल है, सनी डवल है, उनके भी मेक अप मैंने किया है, तो ये सिल्चला याने चालूए अभी, अ ये शोकरवास में लेके गया, मैंने का ये जी, इसको हम हिरोई लेते हैं कर गए, तो ये जी ने उसका टेस्ट लिया, उन्होंने, हैसुरा ने खुद कंपोज वगरा किया था, डांस वगरा, लेकिन एक था कि लोग मुझे चाहते थे, इसलिए मैं काफी आगे बढ़ा, ज जब मैं रश्या से आया, तो लोगों ने पुछा किया रहे, इसको पेमें क्या देंगे, तो मेरे उन्होंने कहा कि ये बौत मुश्किल है, तो सवाल ने आता है, तो मेरे एक साल मैं घर में बैड़ा रहा, आने के बाद, उसके बाद कानून शुरू हुई थी, बियर चोप मैं खुलने किया, मैं प्या कसूर हूँ, बिलकुल ने दोस हूँ, मैं बाद, अभी रिटेग निकला था, उनको दाड़ी लगानी चाहिए, तो उन्होंने मेरा नाम सुझेस किया कि ये लड़का दाड़ी लगा सकता है, तो मैंने जाके उनके दाड़ी लगाए, और दाड जैसी उनकी ओरिजिनल थी, वैसे मैंने दाड़ी लगाए, तो बियार चोपराजे ने मुझे कहा कि हमारे बियार प्लिप्स में क्योंने काम करते हैं, तो वहाँ मैंने, मैंना अड़ाइसर रुपे सैलेरी पे काम सुरू किया, तो वहाँ काफी पिच्चर्स हो गए, गुम लोको के रिलेक्शन भी मेरे ज्यादा होने लगे जैसे, तो उसमें लोको ने पुछा कि चलो, उसके बात मैंने एक चांस लिया, जो खाजा बंदाबास आपकी पिच्चर थी, चार दिल चार रहा है, तो मिना गुमरे ने कहा कि उनको, खाजा बंदाबास आपको कि मेरा मे बहुत पुराने, तो उनको उन्होंने बोला कि ठीक है, पहले मेरे पाद जो लड़का है, उसको आप ट्राइ कीजे, तो उन्होंने कहा कि अहर नहीं, आप ट्राइ करते करके, और उसमें मैं सक्सेस हुआ, और दिखाना था उनको, ब्लैक एंड वाइट में बिटिश लुक यानि साहुली लड़की जैसे होती, तो मैंने वो ब्लैक एंड वाइट में भी डार्क ओंपलेक्शन दिखा उसको, और उसमें मैं सक्सेस हुआ, उसके बाद जब तक लास तक मिना कुमार का मेक अप आड़िस महीं रहा, और बताइए जैसे कि आपने नाना पल्सीकर की दा लोग थे जो पढ़नी किया है, जैसे बहुत लोग थे, सुभाज जी के साथ भी मैंने काफी पिच्चर गिये, जैसे मनोश कुमार के साथ भी काफी पिच्चर गी है, क्लांती वगरा अजब को, यानि पूरी पिच्चर का मेरे उपर डिपेंड रहते थे ते हो लोग, और म बलते हैं, नाम हो जाता था जैसे अभी आप देखेंगे कि जैसे सुनिलत ने रिश्मा और सेरा बनाई, तो मुझे उस बिच्चर में काम करने का इतना मज़ाया कि बहुत से क्यारेक्टर्स वगरा कैसे होते हैं, वो पहले मैं जाके वाच किया, उसके बाद क्यारेक्टर् उसको भी विटिश लुक दिया, यानि जो ब्राउनी स्टोन जो होते हैं, मेकप के, वो किये मैंने, वाईदाजी को भी वैसे ही दिया, मैंने, बाकिया अमिता बचन वगरा थे, उनको भी उसी क्यारेक्टर्स को लाने के लिए जैसे लगता था, उसके हिसाब से दे दिये, जो यानि लोकों को लगे कि ये रियल राजस्तानी हैं करके, तो उस हिसाब से करता था, एक दिन एक सीन ऐसा था, कि सुनिल ड़त को गोली लगी हुई है, और वो एक्चली डाकु रहता है, और वो उसने देखा है कि अभी गोली को निशाना जो एक ही होता है, कि जब आप फायर देखें तो उसका पॉज़न कम होता है, तो एक सीन था जिसमें सुनिल ड़त अपना आगे जाता है, यहाँ संसेट है, और वहाँ मून राइज है, और दोनों में एक शॉट लेना था उसको, तो उस शॉट में मैंने उनको उनको गोली का निशाना दिया लेकिन मुझे मालूम था कि यह आदमी जो कभी भी रियल भी फायर लगाएगा काहत पे, तो उस ही सबसे मैंने सेफेस्ट जो होता है, उसमें मेक अप में, एलबस्टर सीट लगा के, एलबस्टर कलॉट लगा के उगरा, उसको उपर मेक अप करके, वो गोली का निशाना ब वैक सियु करने के बात, जब कैमेरा जब एक यू लगा था, तो कामेरमन जो था को अचिस्टर कैमेरमन और बेोश हो गया गिर के तो उसको लगा की भी पिगल रही है तो उसको रहा नए जई तो बे बेोश हो गया बाट गरं हो गया किया है तो बोलता है कल नहीं शॉड मिल लगता हो गएरा तो रहने का यहां अब कर जहां आपको फिक्स चाहिता हूँ आप फिक्स हुआ है और ऐससे कुछ मिस्टेक नहीं हो लेकिन तो कैमेरा में ने देखा राम चुंदर कैमेरामन ता उनसे देखा वगरा तो शौट ओके था लेकिन यह जो नेचरल्टी जो होती थी है कि वो पेवोश होदे के करण कितना नुकसान होता था वो पता लगा परने जादा यह जो मेकप करके उसको बिलकुल सच के पास पहुंचा देना आप गोली लगी नहीं है लेकिन आपको यह एसास कराना है कि गोली लगी है और वहां से चर्बी पिखल रही है और यह सब आप अपने मेकप के जादू से किया करते थे मेकप के जादू से और क्या करते थे इस बारे में आगे बात करेंगे अभी एक ब्रेक लेते हैं या संजीव कुमार हो, सबके साथ मेरा एक रिस्टा बना हुआ था अचाहे रिस्टे में मेरे बगर खाना भी दिखाते थे, ऐसे कभी-कभी है ऐसे कि बहुत पंडरी दादा को भूलाओ तो हम दो खाना गए स्वागत हागत है, प्रोग्राम है गुफित गुफित गु में फिल्मों के वेटरین मेक-ब आइसके के साथ अपके साथ शेयर किये जा रहे हुआ है और हमारे साथ हैं पंडरी जुकर, यानि पंडरी दादा पंडी दादा ये जो आपने बताया कि क्या वैक्स और कुछ ऐस्बेस्टर्स क्या आपने ऐसे चीज़ आप इती लेकम में हाँ ये कुछ चीज़ें आप लोगों ने भी खुद भी कहिए के इजाद की होंगी डिसकवर की होंगी क्योंकि बहुत सी चीज़ों का तो कोई फॉर्मूला मिलता नहीं है वो कैसे करते थे हैं क्या होता है हम लोग कभी आप देखेंगे तो हम लोग थोड़े से सिक भी लेते हैं बाद में कभी बाइटके घर पे चार्ज करते हैं से अब आजकल देखेंगे तो आप लोग बुड़ना नहीं हो तो और एज़ी हो गया है लेकि उस दमाने में हम बोको जब किसे को तो उसे पूरी स्कीन जो अक्डी जाती थी, तो उसमें बुड़ापन निकल आता था था अभी ये चीजे उस जमाने में ठीक है, जीज टाइम नहीं था, अभी तो लाटेक्स वगरा निकला है, तो हम लोग एजी जाते हैं, कोई भी मेकप करना हो तो, याने किसे को बॉल्ड बनाना हो, तो ये सब इजी है इसकल, पहले के जमाने में तो बहुत मुश्किल होता था ऐसे, जैसे मैंने अभी, आप यकिन मनेंगे ने, मैंने साही बाबा एक पीचर कीजी से, मनुच कुमार ने डारेक की थे, उसमें जो हिरो था, जो साही बाबा का रोल कर रहा था, उस अभी जैसे उनको मैंने मेकप किया, अभी मेरे पास देखा कि साही बाबा के नाग बहुत ब्रॉड थे, यहां, अभी उसको मैं क्या करूँ, तो मैंने अपने एक पाइप लिया, जो रबर का जो गैस का जो होता है, गैस में डाल लेगा, वो लेके उसको पॉलिस करके, उस वही, तो जैसे के और भी क्या-क्या चीजें हो सकती है, क्योंकि कोई आदमी हो सकता है कि इस तरह का हो, जिसका एक दान टूटा हुआ है, या कोई कान कटा हुआ है, आँख छोटी है, इस तरह के, मतलब सिर्फ हमेशा यह थोड़ी होगा कि सुन्दर आदमी को और भी सुन वहासत यह जो फिजिकल डिफॉर्मिटीज हैं, उसके लिए क्या-क्या करते होंगे? देखिए, नहीं हर चीज जो है, उसका हम लोग पहले ट्रायल करते हैं, कि वो किसी को करना है, तो किस आइडिया से किया जाए, अभी किसी को कान लगाना हो, अभी आपने एक एड आई थी, आपको देखा होगे, ओनेडा, उसमें डेविल करके एक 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 चैरेक्टर, ओ मै देखिए, उसके कान लगाने हो, उसके हमरे पास चीजे कुछ नहीं तो थर्मा कुल के कान लगा दिये, उसके उपर पेंड मरके किये, तो हर चीजे ऐसे नहीं होती, लेकिन आर्टिस्ट को मेंटन करना हो, तो आपको उस चीजे को बनाना पड़ेगा, एक चैरेक्टर से, जैसे अभी गांधी बनाना हो, तो गांधी के पूरे पार्ट हम लोग आजकल बना लेते हैं, पूरे से और फिर उसको अटच करते हैं, उसमें क्या-क्या है? उसमें सब पूरे कान, अभी कान, गांधी के कान बड़े थे, नाक बड़ी थी, तो पूरा फॉर्बिला के साथ, हम लोग उसका मेक अप करते थे, और हम लोग पूरे हिसाब से बना लेते थे, और उसको फॉलो करके, वही रेडी में चिपका देते थे, काम होते हैं. अच्छा, इसके अलावा फिर हम देखते हैं, कि कोई लंबा आदमी है, उसको छोटा बना दिया, यह भी क्या मेक अप करेगा, मेक अप करेगा, ना, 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 इसके लिए कैमेरा काम कर सकता है, जैसे आप यह आपने देखा होगे, अमी तब की पिक्चर यहाई अपने इती भी, पा向, पा向 में उन्होंने मेक अप अड़ी बहार से लाया था, लेकिन मेक अप अप अड़ी बहार से लाने की ज़रूद नहीं कि यहाँ बॉम्मे में बहुत मेकप अड़ीज इतने अच्छ है लेकिन उनको चांस नहीं दिया जाता है इसलिए चुप है लेकिन पा में उन्होंने अमित आप क्या हाइट कम दिखाई अमित आप तो बोट डालता है वो कैमेर और के इसके अलावा और पतले आदमी को मोटा बनाना है वो आजमी को अलग-अलग पाड बना के अटेच करता है और पंडिजादा हमको यह भी बताईए कि वो कौन-कौन से एक्टर थे जो जिनके साथ काम करना थोड़ा मुश्किल होता था क्योंकि वो जादा सताते थे आपको मुझे तो ऐसे कभी हुआ नहीं कि मैंने कितना अभी टॉप का अर्टिस्त हो उसको मैंने समा लाए यहने आप देखेंगे तो ताजमान में प्रदिक कुमार था फिर बहुत बहुत आर्टिस्त ऐसे थे कि जैसे दिली कुमार के साथ काम करने के लिए बजा आती थी अभी ताप के साथ काम करने के लिए बजा आती थी यह तो मैं इतना बीजी था बॉम्बे में कि मुझे गोवा जाने के लिए चांसिस नहीं मिलते तो मैं सुवे गया उसके पास मैंने का अमिता मैं दाड़ी तो लगा रहा हूं तुम्हेर पास लेकिन इसकी शुटिंग छे दीन चलेगी तो कैसे करोगे तो उसने का डॉंट वरी मैं संभा लोंगा इसके लिए और उन्होंने मैंने दाड़ी हाथ से लगाई थी वो छे दीन संभा लिया वो भी बोलता है कि जैसे किसके इंटर्यू हो तो बोलते कि मेरे में पेशन्स क्या है तो आप जाके पंडरी दादों को पूछ सकते हैं और ऐसा कोई अनुभा हो जिसमें आपको लगा हो कि अरे ये तो कल का आया हुआ लड़का मुझसे ऐसे बिएव कर रहा है इसके बाप दादों को मैंने तो ठीक कर दिया है नहीं नहीं ऐसे तो कभी हुआ नहीं इसलिए कि मेरे सामने जब आयटी बैटा है तो ऐसे बैटा है कि मुझे मालूम है कि ये आपने क्या करेगा उसके बाद हम लोग तो एक्चुली जिसके मेकप में किसे के गाल बड़े-बड़े हो उसको भी हमने स्लीम तरफ से दिखाय है मेकप में या किसी के एज ज्यादा हो गए होगी उसको एज कम करनी होगी तो भी हम लोग मेकप में ही करते हैं शेयर लेट से कर लेते हैं तो मेकप का जो एक चाम बना हुआ है उसको हैंडल करके हम लोग करते हैं तो लड़की भी कुपसूरत बन सकती है और लड़का भी कुपसूरत बन सकते हैं अच्छा इसमें क्या क्या चीजें इस्तिमाल करते हैं आपके जो प्रैमरी टूल क्या है देखिए यह इसमें एक्शुली बेस जो है वो आजकल क्रेलों का आता है तो क्रेलों जो है वो मैक्सवेक्टर के कमपनी को लेके उन्होंने बनाया है वो पहले मैक्सवेक्तर आता था को जो है कि कुछ कुर्फ है किसी को फ 600 पर दैंकि पर लेकिन और करने के लिए पहले यह सोच को क्या बनाना है क्यों कि कुछ का बनाना हो। उसके उपर, अभी कोई भी ब्राइडल करनी हो, तो ब्राइडल का जो काम है, वो खुबसुरत दिखना चाहिए, इसलिए, तो मैं अभी भी काफी ब्राइडल करता हूँ, तो वो तो चालू ही रहता है हमेशा, लेकिन मेकप में चीजे इतनी बनी हुई है अभी, जैसे लाट सकते हैं, जब हमारे पास नहीं था, तो हम लोग बनियन का बॉर्ड बना के उसको पर थोड़ा सा फॉंडेशन लगा के वो चलाते थे, लेकिन अभी इतना इजी हो गया काम, कि कोई भी लड़के आज कल, आज देखेगे ना आप, आप टीवी सीरियल देखते हैं, तो आप रही है, यानि किसे को ये नहीं सोचना है कि बहुआ रहे, इस सिता को आईशरो, लेकिन खुब्सूरती है, उसके लिए उन लोग लगाते हैं, और कर, नहीं मैं तो ये भी पूछ रहा था, कुछ तो आपने बताया, जैसे कि जब आप मेकप के लिए घर से निकलेंगे, कही क्या साजो सामान आपके पास होता है? लेकिन जो हर इनसान का अपना एक ऐसा आवजार होता है, जो अगर छूड जाए, तो वो सुचता है कि अरे, मेरा वोवाला सामान छूड गया, अब हम कैसे करेंगे? कोई एक चीज ऐसी है? यही तो बात कर रहा हूँ कि मैं हमारे जमान, यानि मैं अभी भी कर रहा हूँ, तो कोई आर्टिस यह नहीं बोलता कि मेरा सामान छूड गया है, तो मेरे पास जो सामान होता है उसमें मेकप करता हूँ. यानि कभी दिक्कत नहीं आती कि यह मेकप नहीं हुआ, कि अभी कभी आप देखेंगे, मैं किस्सा आपको बताता हूँ, मैरे आपने पिचर देखी होगी बैजु बाव रहा हूँ. उसमें मनमन कृष्ण की दाड़ी थी, वो मैं दाड़ी कंटिन ती गया दाड़ी जो थी बाल लगय हुए थे, वो मैं भूल के आउटड़ गया, आउट़ रिजाने के बाद, मैं भूल के, तो मैंने मेरे जो धादा परास पे थे उनको कहा, वो पीचर कर रहे थे, मैं आशिस कर रहता है, तो मैंने कहा इसे इसे बात हुए. तो उन्होंने जमाना था इसलिए जो घास होता है वो ऐसे एक पेपर के उपर निकाले और उससे दाड़ी लगाई उन्होंने और शेड लाइट से उसको दाड़ी को लेकिन मैंने जब प्रशिर देखे तो मुझे बिल्कुल डिफरेंस नहीं लगा उसका लेकिन ये मालूमत होना चाहिए कि अपने को क्या चाहिए कि कुछ नहीं चाहिए भी मैं जैसे एक शुटिंग में आस्ट्रेलिया गया था तो मैं एक स्पंज मेरे पास था हूं मैं बूल के गया था तो मैं स्पंज भूल गया अभी मैंने का वो दाड़ी छोटी दाड़ी लगा थी जैसे वो नैचरल भी मैं वहीं जो मेरे को जो एक क्या भूलते हैं उसको अम लोग ग्रास के पीसिज मिले उसका मैंने पंच बनाया और उसके दाड़ी लगाई तो मैंने दाड़ी को करिक्टा गए लेकिन वह एक मेकप अड़ीस को मालूम होना चाहिए कि अपना जो है काम उसको कैसे हैंडल करना है लेकिन अगर देखें तो सुंदर सुंदर क्या है अगर देखा जाए सुंदरता का क्या आपके लिए खुबसूरती जो है खुबसूरती में आटिस का स्माइल भी आ सकता है आइस के लिप्स भी आ सकते है आइस की फिगर भी आ सकती है अभी आप जैसे धर्मेंदर हैं धर्मेंदर को बहुत फेर कॉंपलेक्शन है तो उसको टोन डाउन करके मेकप करते थे तो रगड लगता था कि वह यह आदमी क ही सबसे आप देखेंगे तो खुबसूरती जो है जैसे नूतन थी, नूतन को आप कुई कैमेरमन किसी जगे पर कैमेरा रखे तो नेटन खुबसूरत आती थी कि उसकी एक फिगर थी उसका स्कीन टुक्टर तहां वएसे है वह आते हैं, यानि लेडिज में तो यह होता है, जेट्स में जैसे मैंने एक शाम करके अर्टिस्ता पुरा ना जो बीचारा गोड़े का पाउन लगके मर गया है शौट में तो उसको देखने के बाद लगता था कि आदमी हो तो ऐसा हूँ. क्या जैसे शाम में क्या खास बता है? शाम में था एक manly look था manly look था manly अजे आदमी को क्या वैसे बोले तो फीचर्स में क्या खास यह नहीं था, soft look नहीं था. हाँ आप चाहता है. तो यादे अभी आप जैसे महिपाल देखें, तो महिपाल जो था वो लेडिस टाइप का लगता था है उसका बात करने का डंग बढ़ रहा. वो नहीं होना चाहिए. तो manly look यह नहीं आदमी लगते टाई में ऐसे लगना चाहिए कि रगड़ है करके. Stipness आदमी की जिपने जैसे कोई कभी-कभी बहुत से artist ऐसे, मैं क्या बता हूँ? स्टूडियो सिस्टम के जमाने में, क्योंकि आप तो राज के अमल में काम करते थे, तो जो दूसरे स्टूडियो के अपने अलग make-up आर्टिस्ट होते होंगे, ऐसा है? जैसे अगर हम कहें कि कभी देविकारानी का make-up करने का आपको मौका नहीं मिला होगा. नहीं, क्योंकि वो वॉमिटॉकी में थी, ऐसा? मदुबाला? मदुबाला का मिला, तो सवाल नहीं है, मदुबाला वगरा सब इनके जो वईदा रह्मान, मदुबाला, मिला कुमारी, इस सब make-up, यानि निरुपोईलाय राज ने के रे, सुर्ति विश्वास वगरा सब के make-up मैंने की है, ऐसे नहीं, जैसे संध्या का, या शांतर काफी टाइम काम किया है, यानि हर आर्टिस्ट जो है, उसका जाकर खाली only make-up करना, और उसके पास कोई असिस्टन छोड़के वापस आना, यह तया, तो उसको काम नहीं बोलते हैं, लेकिन picture making में, make-up आर्टिस्ट जो है, वो full picture में अपना credit दमाएं, तो ज्यादा अच्या अच्या कभी-कभी ऐसा भी हुआ होगा, कि director ने कहा कि यही heroine है, और इसी को सजाकर, सुन्दर बनाकर पेश करो, और लेकिन आपने कहा कि नहीं इसके अंदर वो quality नहीं यह तो हुआ नहीं, क्या एक आप यकिन लेगें, आप समीता पडिल को देखा होगा, वो dark थी, कबूल थे, लेकिन उसमें एक अलग धंग था, वो अलग-अलग pictures में आती थी, जैसे, तो यह जो तेक है कि director तो कभी बोल नहीं सकता किया, यह नहीं बोल सकता कि होगा, इसको यह character suit नहीं होगी, हम लोग उसको सम्भाल के बनाई लेते हैं, और फिर अगर देखें, सुंदर्ता में, जबके फिल्म में सुंदर्ता एक बहुत बड़ी खुबसूरती, एक बहुत बड़ी चीज होती है, लेकिन बाद के दोर में, ऐसी फिल्में भी आई जिसमें हो सकता है, चेहरा मेहरा उतना सुंदर ना हो, ओमपुरी जैसे एक्टर भी आया है, जिनके चेहरे पर चेचक के दाख थे, नसीर अदीन शाह जैसे लोग भी आया है, जिनका रेगुलर, फिल्मी, चॉकलेटी, हीरो की तरह नहीं थे जैसे कि कभी नजमुल हुसान हुआ है, लेकि को एसे हिरो की है, वह एसे नहीं है, लेकिन वह करके को शुट होते हुए, जैसे होते हैं वह ऐसे करके अरेपर पर दुट होते हैं. मुझत तब आप उनको सुंदर खुबसूरत बनाने के चक्कर भी नेहीं पढ़ते हैं? परते हैं कि तो गयर्ेक्टर जो पक्डा है, उसी सरप से खुब सुर्थ के सब रूटए को उसके लिए तो उस ऐख nerain है लड़ी को कॉस्चुरत बनाना ठीक है। लेकिन जेर्ट्स को खुब सुर्थ बनाने के जुरुत नहीं होते हैं। जेंस जो है उजादा करके रगड ही अच्छा लगते है अच्छा पिर ये भी होता है कि एक ही एक्टर दो अलग अलग फिल्मों में साइमल्टेनियसली काम जब करता है एक में उसके बाल छोटे हैं और दूसरे में बड़े होनी की ज़रूरत है तो उस केस में मेकप आर्टिस वही तो बोर रहा हूँ ना अभी मुझे समझो किसी की एज बड़ा नहीं होगी कारेक्टर की तो मैं उस हिससे अपने मेकप करूँगा ना कि बबबाई इसकी एज थोड़ी से ज़्यादा लगनी चाहिए उस हिससाथ अभी एक रह्मान थे रह्मान जो कारेक्टर करते थे उनको जहांगिर बनाने में हां सोचा कि मैंने का इनको जहांगिर बनाना है तो किस धंक से बनाना है उसको मैंने बना के स्केचिस किये वगरा सब कुछ उनके फोटो लिए उसको अपर देखा कि इनकी एज थोड़ी सी ज़्यादा होनी चाहिए उस हिसाथ से उनको शेडिं इतने सारे लोगों के आप नाम ले रहे हैं जो एक पूरे पीड़ी दर पीड़ी कई पीड़ी हैं मतलब आपके हाथों से होकर गुजरी कुछ ऐसे किसे याद कीजिए जो उन एक्टरों के कुछ विशेशताओं खासियत पर रोशनी डालते हैं हम पर देखते हैं कि हम राजकुमार के बारे में बहुत नहीं जानते हम इफ्तिखार के बारे में अभी हमारे पास कोई बताने वाला नहीं है अजीत क्या थे उनके बारे में कोई नहीं आपने रह्मान का नाम लिया ही कुछ बताईए तो जरा इन नहीं मैंने काफी सब के साथ काम किया है आजित के भी साथ काम किया है मैंने या इप्तिकर के साथ भी काम किया है ऐसे नहीं है लेकिन हो इप्तिकर को जिस कैरेक्टर में लाना है वो इसे कैरेक्टर में लाते थे न तो इसलिए पुर्णा की मेकप आर्टिस को स्केच करना आन सब इंसन अच्छे थे सवाल नहीं है कुछ आपके साथ ऐसा हसी मज़ाख का कोई मौका है हर आदमी है यह वैसे बोले तो यानि आप आप यह कि आप प्रांड साफ थे प्रांड साफ ऐसे लगता था कि भाहर निकलने के बाद प्रांड साथ एजी आदमी पर यह इतना और जब विलन मन रहता था तो उनका रूपी अलग होता था है तो हर क्यारेक्टर्स लाने में उनका हाथ होता है वो ठीक है लेकिन हम आपके साथ पूछ रहे हैं कि ऐसा तो होगा नहीं कि सिर्फ मेकप आर्टिस्ट गया और एक मशीन की तरह काम करके चला एक हुमन डिलेशनशिप भी धीरे-धीरे डेवलप होती है मतलब अलग-अलग आर्टिस्ट लोगों के साथ आपके अनुभव मे इन सब लोगों में से सबसे अच्छे प्यारे लोग कौन से थे जिनको आप अपी भी मेरे साथ तो सभी अच्छे थे मेरे पास तो आप यकिन नहीं मानेंगी कि मैं या दिलीप कुमार हो या संजी कुमार हो सब के साथ मेरा एक रिस्टा बना हुआ था अच्छा इरिस्टे में मेरे बगर खाना भी देखाते थे ऐसे कभी कभी है ऐसे कि बहुत पंडरी दादा को भूला तो हम लोग खाना है कि ऐसे भी बहुत से आर्टिस थे कौन थे ऐसे जैसे थे नहीं सब जिलीप कुमार या बोलो या धर्बन जोशी याने संजी कुमार जो लो या भी है ये सब अपने मिल जूल के अब पहले के जितने आर्टिस थे और मेकप आर्टिस को बहुत क्रेडिट देते थे हाँ तो अब यहीं पर अब आप से यह पूछेंगे कि अब के आर्टिस्ट मेकप आर्टिस्ट को लेकर क्या राय रखते हैं दूसरी बात कि अब के मेकप आर्टिस्ट भी क्या पहले आप लोगों की पीड़ी जैसे मेहनत या उस तरह काम कर पाते हैं अब यहां आप लेकर करता है लेकिन आजकल थोड़े से मेकप आर्टिस्ट जादा बढ़ गए पहले उंग्लियों पर गिनने वाले मेकप आर्टिस्टे और उनको तो एक एक लगन था कि अपने को आगे जाना है उसी साब से करते थे उनों अब ही इतनी विखाए कि कोई ठाय आजकल तो थोड़े से बोलना नहीं चाहिए कि लोग पैसे के लिए यहांदा काम करते हैं पहले पैसे के लिए नहां हम लोग काहँ कुष्बन को हमको नाम चाहता हैं और काम चाहता है या सबसे तो इसकी वाजे से रिलेशनल आर्टिस के साथ भी इतने अच्छे बने है कि कोई भी आज भी पूछो जाके वहीदा को पूछो या आशापरी को पूछो या धरमेंदुर को पूछो तो वो लोग बोलेंगे या पंडरी दादा इस गरेक्ट बहुत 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 में तो हमें लिखिये feedback.rstv.gmail.com पर